मोर मयारुक देश के रहवैया हो, जोहार। नवा विषय मन संग, नवा प्रेरक उदाहरण मन संग, नवा नवा संदेशा मन ल सकेलत एक घांव फेर मैं आप मन ले मन की बात करे बर आए हंव। जानत हव, ये पइत मोला सबले ज्यादा पाती अउ संदेशा कोन विषय ल लेके मिले हे? ये विषय ऐसे हे जेन इतिहास, वर्तमान अउ भविष्य तीनों ले जुड़े हे। मैं बात करत हंव देश ल मिले नवा प्रधानमंत्री संग्रहालय के। ये 14 अप्रैल के बाबा साहेब अंबेडकर के जन्म जयंती म प्रधानमंत्री संग्रहालय के लोकार्पण होए हे। एला देश के रहवैया मन बर खोल दे गे हे। एक सुनैया संगवारी हे श्रीमान सार्थक जी। सार्थक जी गुरुग्राम म रहिथे अउ पहली मौका पातेच वो मन प्रधानमंत्री संग्रहालय देख ले हें। सार्थक जी ह नमो ऐप म जेन संदेशा मोला लिखे हैं वो बहुते रुचिकर हे। वो मन लिखे हैं कि वो मन कइयों बछर ले समाचार चैनल देखत हें, अखबार पढ़त हें, सोशल मीडिया ले घलो जुड़े हैं। इही पाए के वो मन ल लगथे कि उनखर सामान्य ज्ञान बहुते अच्छा होही। फिर जब वो मन पीएम संग्रहालय गेइन तब वो मन ला बहुते हैरानी होइस। वो मन ला जनाइस कि वो मन अपन देश और देश के नेतृत्व करैया मनखे के बारे में बहुत कुछ नहीं जाने। वो मन पीएम संग्रहालय के कुछ ऐसने जिनिस के बारे में लिखे हैं जेन उनखर जिज्ञासा ला अउ बढ़ाए वाला रहिस। जैसे वो मन लाल बहादुर शास्त्री जी के वो चरखा देख के बहुते खुशी होइस जेन वो मन ला ससुराल ले उपहार में मिले रहिस। वो मन शास्त्री जी के पासबुक घलो देखिन और ये घलो देखिन कि उनखर करा कतका कम बचत रहिस। सार्थक जी ह लिखे हैं कि वो मन ला ये घलो पता नहीं रहिस कि मोरारजी भाई देसाई स्वतंत्रता संग्राम में जुरियाए के पहली गुजरात में डिप्टी कलेक्टर रहिन। प्रशासनिक सेवा में उनकर एक लंबा कैरियर रहिस। सार्थक जी चौधरी चरण सिंह जी के विषय में लिखथे कि वो मन ला पते नहीं रहिस कि जमींदारी उन्मूलन के क्षेत्र में चौधरी चरण सिंह जी के बहुते बड़ा योगदान रहिस। अतकेच नहीं, वो मन आघू लिखथे कि जब भूमि सुधार के विषय में मैं वहां देखेंव कि श्रीमान पी.वी. नरसिम्हा राव जी मन भूमि सुधार के काम म बहुते गहिर रुचि लेवत रहिन। सार्थक जी ल ये संग्रहालय म आके पता चलिस कि चंद्रशेखर जी ह 4000 किलोमीटर ले ज्यादा पैदल चल के ऐतिहासिक भारत यात्रा करे रहिन। वो मन जब संग्रहालय म वो जिनिस देखिन जेन अटल जी उपयोग करत रहिन, उनकर भाषण मन ल सुनिन, त वो मन गरब ले भर उठे रहिन। सार्थक जी ह ये घलो बताइन कि ये संग्रहालय म महात्मा गांधी, सरदार पटेल, डॉक्टर अंबेडकर, जयप्रकाश नारायण अउ हमर प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के बारे म घलो बहुत अकन रोचक जानकारी हवय। संगवारी हो, देश के प्रधानमंत्री मन के योगदान ला सुरता करे खातिर आजादी के अमृत महोत्सव ले अच्छा बखत अउ का हो सकत हे। देश खातिर ये गौरव के बात हे कि आजादी के अमृत महोत्सव एक जन आंदोलन के रूप लेवत जात हे। इतिहास ल लेके लोगन मन के रुचि बहुत बढ़त हे अउ अइसन म पीएम संग्रहालय युवा मन खातिर घलो आकर्षण के केंद्र बनत हे, जेन देश के अनमोल विरासत ले वो मन ला जोड़त हे। वइसे संगवारी हो, जब संग्रहालय के बारे म आप मन ले अतका गोठ होवत हे, तब मोर मन करिस कि मैं घलो आप मन ले कुछ सवाल करंव। देखथन आप मन के सामान्य ज्ञान का कहिथे, आप मन ला कतका जानकारी हे। मोर नौजवान संगवारी हो, आप मन तियार हव? कागज कलम हाथ म ले ले हवव? अब मैं आप मन ले जेन पूछत हंव, आप मन ओखर उत्तर नमो ऐप या सोशल मीडिया म हैशटैग म्यूजियम क्विज के संग साझा कर सकत हव। अउ खचित करव, मोर आप मन ले आग्रह हे कि आप मन ये जम्मो सवाल मन के जवाब खचित देवव। एखर ले देश भर के लोगन म संग्रहालय ल लेके रुचि अउ बाढ़ही। का आप मन जानत हव कि देश के कोन शहर म एक ठन प्रसिद्ध रेल म्यूजियम हे, जिहां पाछू 45 बछर ले लोगन मन ल भारतीय रेल के विरासत देखे के मौका मिलत हे? मैं आप मन ल एक अउ क्लू देवत हंव। आप मन इहां Fairy Queen, Saloon of Prince of Wales ले लेके फायरनेस स्टीम लोकोमोटिव घलो देख सकत हव। का आप मन जानत हव कि मुंबई म वो कोन से म्यूजियम हे, जिहां बहुते रोचक रकम ले मुद्रा के विकास देखे ला मिलथे? इहां ईसा पूर्व छठवां शताब्दी के सिक्का रखाए हे, त दूसर कोती ई-मनी घलो हवय। तीसरइया सवाल विरासत ए खालसा ये म्यूजियम ले जुड़े हे।
का आप मन जानथव ये म्यूजियम पंजाब के कोन शहर में हे? पतंगबाजी म त आप जम्मो मन ला बहुते आनंद आवत होही। अवइया सवाल एखर ले जुड़े हे। देश के एकमात्र पतंग संग्रहालय कहाँ हे? आवव, मैं आप मन ला एक क्लू देवत हंव। इहाँ जेन सबले बड़का पतंग रखाए हे, ओखर आकार 22 गुना 16 फीट हे। कुछु ध्यान आइस? नहीं तो इहाँ एक अउ बात बतावत हंव। ये जेन शहर में हे, ओखर ले बापू के विशेष नता रहे हे। नानपन म डाक टिकट के संग्रह के शौक कौन ला नहीं रहे? फिर का आप मन ला पता है कि भारत म डाक टिकट ले जुड़े नेशनल म्यूजियम कहाँ है? मैं आप मन ले एक ठन अउ सवाल करत हंव। गुलशन महल नाव के इमारत म कौन से म्यूजियम हे? आप मन खातिर क्लू ये है कि ये म्यूजियम म आप मन फिल्म के निर्देशक घलो बन सकत हव, कैमरा एडिटिंग के बारीकी घलो देख सकत हव। अच्छा, का आप मन ऐसे कोनो म्यूजियम के बारे म जानथव जेन भारत के कपड़ा उद्योग ले जुड़े विरासत ल उत्सव के रूप म मनाथे? ये म्यूजियम म मिनिएचर पेंटिंग्स, जैन मैन्युस्क्रिप्ट्स, मूर्तिकला बहुत कुछ है। ये अपन अनोखा प्रदर्शन खातिर घलो जाने जाथे। संगवारी हो, तकनीक के दौर म आप मन बर इनखर उत्तर खोजना बहुते आसान है। ये प्रश्न मैं ये खातिर पूछेंव ताकि हमर नवा पीढ़ी म जिज्ञासा बाढ़े, वो मन इनखर बारे म अउ पढ़ें, एला देखे बर जावैं। अब तो संग्रहालय के महत्तम के कारण कईयों लोगन खुदे आघू आके संग्रहालय खातिर बहुत कुछ दान घलो करत हें। बहुत अकन लोगन मन अपन जुन्ना जोरे जिनिस ला, ऐतिहासिक जिनिस मन ला घलो संग्रहालय म दान करत हें। आप मन जब ऐसे करथव त एक रकम ले आप मन एक सांस्कृतिक पूंजी ला जम्मो समाज के संग साझा करथव। भारत म घलो लोगन मन अब एखर खातिर आघू आवत हें। मैं ऐसने जम्मो निजी प्रयास मन के घलो सराहना करत हंव। आज बदलत बखत म अउ कोविड प्रोटोकॉल के कारण संग्रहालय मन म नवा तौर तरीका अपनाए ऊपर जोर दे जावत हे। संग्रहालय म डिजिटाइजेशन ऊपर घलो फोकस बढ़े हे। आप मन जानथव कि 18 मई के जम्मो दुनिया म अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस मनाए जाही। एला देखत अपन युवा संगवारी मन बर मोर करा एक आइडिया हे। काबर नहीं अवैया छुट्टी म आप मन अपन मित्र मंडली के संग कोनो स्थानीय संग्रहालय देखे बर जावव।
आप मन अपन अनुभव हैशटैग म्यूजियम मेमोरीज के संग खचित साझा करो। आपके ऐसे करे ले आने मनखे के मन म घलो संग्रहालय ल लेके जिज्ञासा जगही। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, आप मन अपन जिंदगी म बहुत अकन संकल्प लेवत होहू, ओला पूरा करे खातिर मेहनत घलो करत होहू। संगवारी हो, फिर हाले म मोला ऐसे संकल्प के बारे म पता चलिस जेन सिरतोन म बहुते अलग रहिस, बहुते अनोखा रहिस। इही पाए के मैं सोचेंव कि एला मन की बात के सुनैया संगवारी मन संग खचित साझा करौं। संगवारी हो, का आप मन सोच सकत हव कि कोनो अपन घर ले ये संकल्प लेके निकलय कि वो आज दिन भर जम्मो शहर घूमही अउ एको पैसा के लेन देन केस म नहीं करही, नगद म नहीं करही? हवय न ये रुचिकर संकल्प? दिल्ली के दू झन बेटी मन सागरिका अउ प्रेक्षा मन अइसने कैशलेस डे आउट के प्रयोग करिन। सागरिका अउ प्रेक्षा दिल्ली म जिहां भी गेइन, वो मन ला डिजिटल भुगतान के सुविधा उपलब्ध हो गईस। यूपीआई क्यूआर कोड के कारण वो मन ला नगद हेरे के जरूरते नहीं पड़िस। यहाँ तक के स्ट्रीट फूड और रेहड़ी पटरी के दुकान मन म घलो ज्यादातर जगह वो मन ला ऑनलाइन लेन देन के सुविधा मिलिस। संगवारी हो, कोनो सोच सकत हे कि दिल्ली है, मेट्रो सिटी है, उहां ये सब आसानी होही। फिर अब ऐसे नहीं है कि यूपीआई के ये प्रसार खाली दिल्ली जैसे बड़का शहर तके सीमित होवय। एक संदेशा मोला गाजियाबाद ले आनंदिता त्रिपाठी के घलो मिले हे। आनंदिता पाछू हफ्ता अपन गोसैया के संग उत्तर पूर्व घूमे बर गे रहिन। वो मन असम ले मेघालय और अरुणाचल प्रदेश के तवांग तक के अपन यात्रा के अनुभव मोला बताइन। आप मन ला घलो ये जान के सुखद हैरानी होही कि कईयों दिन के ये यात्रा म दूर दराज इलाका म घलो वो मन ला नगद निकाले के जरूरत नहीं पड़िस। जेन जगह म कुछ बछर पाछू तक इंटरनेट के अच्छा सुविधा घलो नहीं रहिस, उहां घलो अब यूपीआई ले भुगतान के सुविधा उपलब्ध हवय। सागरिका, प्रेक्षा और आनंदिता के अनुभव ला देखत मैं आप मन ले आग्रह करहूं कि कैशलेस डे आउट के प्रयोग करके देखव, खचित करव। संगवारी हो, पाछू कुछ बछर म भीम यूपीआई तेजी ले हमर अर्थव्यवस्था और आदत के हिस्सा बन गए हे। अब तो नान नान शहर म और ज्यादातर गांव म घलो लोगन मन यूपीआई ले लेन देन करत हें। डिजिटल अर्थव्यवस्था ले देश म एक संस्कृति घलो पैदा होवत हे। गली नुक्कड़ के नान नान दुकान म डिजिटल भुगतान होए ले वो मन बर ज्यादा ले ज्यादा ग्राहक मन ल सेवा देना आसान होगे हे। वो मन ल अब चिल्हर पइसा के घलो दिक्कत नइ आवय। आप मन घलो यूपीआई के सुविधा ला रोजमर्रा के जिंदगी म महसूस करत होहू। कहूं भी गेन, नगद ले जाए के, बैंक जाए के, एटीएम खोजे के झंझटे खत्म। मोबाइल ले सब भुगतान हो जाथे। फेर का आप मन कभू सोचे हवव कि आप मन के ये नान नान ऑनलाइन भुगतान ले देश म कतका बड़े डिजिटल अर्थव्यवस्था तियार होगे हे? ये बखत हमर देश म करीबन बीस हजार करोड़ रुपया के लेन देन हर दिन होवत हे। पाछू मार्च के महीना म त यूपीआई लेन देन करीबन दस लाख करोड़ रुपया तक पहुंच गइस। एखर ले देश म सुविधा घलो बाढ़त हे अउ ईमानदारी के माहौल घलो बनत हे। अब तो देश म फिनटेक ले जुड़े कइयों नवा स्टार्टअप घलो आघू बढ़त हें। मैं चाहूं कि अगर आप मन करा घलो डिजिटल भुगतान अउ स्टार्टअप इकोसिस्टम के ये ताकत ले जुड़े अनुभव हे, त ओला साझा करव। आप मन के अनुभव आने कइयों देशवासी मन बर प्रेरणा बन सकत हे। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, तकनीक के ताकत कइसे सामान्य मनखे के जिंदगी बदलत हे, ये हमन ल तीर तखार म सरलग दिखत हे। तकनीकी ह एक अउ बड़का काम करे हे। ये काम हे दिव्यांग संगवारी मन के असाधारण क्षमता के लाभ देश अउ दुनिया ला दिलाना। हमर दिव्यांग भाई बहिनी का कर सकत हें, ये हमन टोक्यो पैरा ओलंपिक म देखे हन। खेले कस, कला, शिक्षा अउ आने कइयों क्षेत्र म दिव्यांग साथी मन कमाल करत हें। फेर जब ये साथी मन ला तकनीक के ताकत मिल जाथे, त ये अउ बड़का मुकाम हासिल कर दिखाथें। इही पाय के देश आजकल संसाधन अउ अधोसंरचना मन ल दिव्यांग मन खातिर सुलभ बनाए बर सरलग प्रयास करत हे। देश म अइसने कइयों स्टार्टअप अउ संगठन घलो हे, जेन मन ये दिशा म प्रेरणादायी काम करत हें। अइसने एक संस्था हे Voice of Specially Abled People। ये संस्था सहायक तकनीक के क्षेत्र म नवा अवसर मन ला आघू लावत हे। जेन दिव्यांग कलाकार हें, उनखर काम दुनिया तक पहुंचाए खातिर घलो एक अभिनव शुरुआत करे गे हे। Voice of Specially Abled People के ये कलाकार मन के चित्रकारी के डिजिटल आर्ट गैलरी तैयार करे गे। दिव्यांग संगवारी कोन रकम असाधारण प्रतिभा के धनी होथें अउ उनखर पास कतका असाधारण क्षमता होथे, ये आर्ट गैलरी ओखर एक उदाहरण हे।
दिव्यांग संगवारी मन के जिंदगी म कइसे चुनौती होथे, ओखर ले निकल के वो मन कहाँ तक पहुंच सकत हें, अइसने कइयों विषय मन ला ये चित्रकारी म आप मन महसूस कर सकत हव। आप मन घलो अगर कोनो दिव्यांग साथी मन ला जानथव, ओखर प्रतिभा ला जानथव, त डिजिटल तकनीक के मदद ले ओला दुनिया के आघू म ला सकत हव। जेन दिव्यांग साथी मन हे, वो मन घलो इही रकम के प्रयास ले खचित जुड़ें। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, देश के ज्यादातर हिस्सा म गर्मी बहुत तेजी ले बढ़त हे। बाढ़त ये गर्मी पानी बचाए के हमर जिम्मेदारी ला घलो ओतके बढ़ा देथे। हो सकत हे कि आप मन अभी जिहां हव, उहां पानी पर्याप्त मात्रा म उपलब्ध हो, फिर आप मन ला वो करोड़ों लोगन के घलो सुरता रखना है जिन मन जल संकट वाले क्षेत्र म रहिथें, जेन मन खातिर पानी के एक एक बूंद अमृत कस होथे। संगवारी हो, ये बखत आजादी के पचहत्तरवां बछर म, आजादी के अमृत महोत्सव म देश जिन संकल्प मन ल लेके आघू बढ़त हे, ओमे जल संरक्षण घलो एक हे। अमृत महोत्सव के दौरान देश के हर जिला म पचहत्तर अमृत सरोवर बनाए जाही। आप मन कल्पना कर सकत हव कि कतका बड़े अभियान हे। वो दिन दुरिहा नहीं जब आपके अपन शहर म पचहत्तर अमृत सरोवर होही। मैं आप जम्मो मन ले और खास करके युवा मन ले चाहता हूं कि वो ये अभियान के बारे में जाने और ओखर जिम्मेदारी घलो उठावें। अगर आपके क्षेत्र में स्वतंत्रता संग्राम ले जुड़े कोनो इतिहास है, कोनो सेनानी के स्मृति है, त ओला घलो अमृत सरोवर ले जोड़ सकत हव। वैसे मोला ये जान के अच्छा लगिस कि अमृत सरोवर के संकल्प ले के बाद कईयों स्थान म एखर ऊपर तेजी ले काम शुरू हो चुके हे। मोला यूपी के रामपुर के ग्राम पंचायत पटवाई के बारे में जानकारी मिले हे। उहाँ ग्राम सभा के भुइयां म एक ठन तरिया रहिस, फिर वो गंदगी और कूड़ा के ढेर ले भरे रहिस। पाछू कुछ हफ्ता म बहुते मेहनत करके स्थानीय लोगन मन के सहायता ले, स्थानीय स्कूली लइका मन के मदद ले वो गंदा तरिया के कायाकल्प हो गए हे। अब वो तरिया के तीर पानी रोकैया दीवाल, चार दीवारी, फूड कोर्ट, फव्वारा और रोशनी, न जाने का का व्यवस्था घलो करे गे हे। मैं रामपुर के पटवाई ग्राम पंचायत ला, गांव के लोगन मन ला, उहां के लइका मन ला ये प्रयास खातिर गाड़ा गाड़ा बधाई देवत हव। संगवारी हो, पानी के उपलब्धता और पानी के किल्लत ये कोनो भी देश के प्रगति और गति ला निर्धारित करथें।
आप मन घलो गौर करे होहू कि मन की बात म मैं स्वच्छता जैसे विषय के संग बार बार जल संरक्षण के बात जरूर करथौं। हमर त ग्रंथ मन म स्पष्ट रूप म कहे गे हे, पानीयम परमम लोके जीवानाम जीवनम समृतम। माने संसार म जल हर जीव के जिंदगी के आधार हे अउ जल सबले बड़े संसाधन घलो हे। इही पाय के त हमर पुरखा मन जल संरक्षण खातिर अतका जोर देन। वेद ले पुराण तक हर जगह पानी बचाए के, तरिया सरोवर आदि बनवाए ला मनखे के सामाजिक अउ आध्यात्मिक कर्तव्य बताए गे हे। वाल्मीकि रामायण म जल सोता मन ला जोड़े म जल संरक्षण म विशेष जोर दे गे हे। इही रकम इतिहास के विद्यार्थी मन जानत होही, सिंधु, सरस्वती अउ हड़प्पा सभ्यता के दौरान घलो भारत म पानी ल लेके कतको विकसित अभियांत्रिकी होवत रहिस। जुन्ना काल म कइयों शहर म जल सोता मन के आपस म जुड़े तंत्र होवत रहिस अउ ये वो बखत रहिस जब जनसंख्या ओतका नइ रहिस, प्राकृतिक संसाधन मन के किल्लत घलो नइ रहिस, एक रकम ले बहुतायत रहिस। फिर जल संरक्षण ल लेके तब जागरूकता बहुते ज्यादा रहिस। फिर आज स्थिति एखर उल्टा है। मोर आप जम्मो मन ले आग्रह है, आप अपन इलाका के ऐसने जुन्ना तरिया, कुआं और सरोवर मन के बारे में जानव। अमृत सरोवर अभियान के परसादे जल संरक्षण के संगे संग आप मन के क्षेत्र के चिन्हारी घलो बनही। एखर ले शहर म, मोहल्ला म स्थानीय पर्यटन स्थल घलो विकसित होही। लोगन मन ला घूमे फिरे के घलो एक ठिया मिलही। संगवारी हो, जल ले जुरियाए हर प्रयास हमर काली ले जुड़े हे। एमे जम्मो समाज के जिम्मेदारी होथे। एखर बर कइयों सदी ले आने आने समाज, आने आने प्रयास सरलग करत आए हे। जैसे कच्छ के रण के एक जनजातीय मालधारी जल संरक्षण खातिर वृदास नाम के तरीका उपयोग करथे। एमे नानुक कुआं बनाए जाथे अउ ओखर बचाव खातिर तीर तखार म पेड़ पौधा लगाए जाथे। यही रकम मध्य प्रदेश के भील जनजाति ह अपन एक ऐतिहासिक परंपरा हलमा ला जल संरक्षण खातिर उपयोग करे हे। ये परंपरा के अंतर्गत ये जनजाति के लोगन मन पानी ले जुड़े समस्या के उपाय खोजे खातिर एक जगह इकट्ठा होथे। हलमा परंपरा ले मिले सुझाव के चलत ये क्षेत्र म पानी के संकट कम होए हे और भूजल स्तर घलो बाढ़त हे।
संगवारी हो, अइसने कर्तव्य के भाव अगर सबके मन में आ जाए, त जल संकट ले जुड़े बड़का ले बड़का चुनौती के समाधान हो सकत हे। आवव, आजादी के अमृत महोत्सव म हम जल संरक्षण अउ जीवन संरक्षण के संकल्प लेवन। हम बूंद बूंद जल बचाबो अउ हर एक जिंदगी बचाबो। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, आप मन देखे होहू कि कुछ दिन पाछू मैं अपन युवा दोस्त विद्यार्थी मन ले परीक्षा पर चर्चा करे रहेंव। ये चर्चा के दौरान कुछ विद्यार्थी मन कहिन कि वो मन ला परीक्षा म गणित ले डर लगथे। इही रकम के बात कइयों विद्यार्थी मन मोला अपन संदेशा म भेजे रहिन। वो बखत मैं ये तय करे रहेंव कि गणित म मैं ये पइत मन की बात म जरूर चर्चा करहूं। संगवारी हो, गणित एक ऐसे विषय है जेला लेके हम भारतीय मन ला सबले ज्यादा सहज होना चाहिए। आखिर गणित ला लेके जम्मो दुनिया खातिर सबले ज्यादा शोध और योगदान भारत के लोगन मन दे हैं। शून्य माने जीरो के खोज और ओखर महत्तम के बारे में आप मन खूब सुने होहू। अक्सर आप मन ये घलो सुने होहू कि अगर शून्य के खोज नहीं होतीस त शायद हम दुनिया के अतका वैज्ञानिक प्रगति घलो नहीं देख पातेन। कैलकुलस ले कंप्यूटर तक ये जम्मो वैज्ञानिक आविष्कार शून्य ऊपर आधारित है। भारत के गणितज्ञ और विद्वान मन यहां तक लिखे हैं कि यत्किंचित वस्तु तत् सर्वम गणितेन बिना नहीं। माने ये सईघो ब्रह्मांड में जेन कुछ भी है वो सब कुछ गणित आधारित है। आप मन विज्ञान के पढ़ाई ला सुरता कराओ त एक हर मतलब आप मन ला समझ आ जाही। विज्ञान के हर नियम एक गणितीय सूत्र में व्यक्त करे जाथे। न्यूटन के नियम हो, आइंस्टीन के प्रसिद्ध सूत्र, ब्रह्मांड ले जुड़े सईघो विज्ञान एक गणिते त है। अब त वैज्ञानिक मन घलो थ्योरी ऑफ एवरीथिंग के चर्चा घलो करथें। माने एक ऐसे एकल सूत्र जेखर ले ब्रह्मांड के हर जिनिस ला अभिव्यक्त करे जा सके। गणित के सहारा वैज्ञानिक समझ के अतका विस्तार के कल्पना हमर ऋषि मन हमेशा ले करे हैं। हमन अगर शून्य के आविष्कार करें त संगे अनंत माने इनफाइनाइट ल घलो अभिव्यक्त करे हन। सामान्य बोलचाल में जब हम संख्या और नंबर के बात करथन तब मिलियन, बिलियन और ट्रिलियन तक बोलथन और सोचथन, फिर वेद मन म और भारतीय गणित में ये गणना बहुते आगू तक जाथे।
हमर यहाँ एक बहुते जुन्ना श्लोक प्रचलित हे, एकम दशम शतम चैव सहस्त्रम अयुतम तथा लक्षम च नियतम चैव कोटिः अर्बुदम एव च वृंदम खर्वो निखर्वः च शंखः पद्मः च सागरः अंत्यम मध्यम परार्धः च दश वृद्धया यथाक्रमम। ये श्लोक म संख्या के क्रम बताए गे हे, जैसे कि एक, दस, सौ, हजार अउ अयुत, लाख, नियुत अउ कोटि यानी करोड़। ये रकम, ये संख्या जाथे शंख, पद्म अउ सागर तक। एक सागर के अर्थ होथे दस के पावर संतावन। इही नहीं, एखर आघू घलो ओघ अउ महोघ जैसे संख्या होथे। एक महोघ होथे दस के पावर बैसठ के बराबर, माने एक के आघू बैसठ शून्य। हम अतका बड़े संख्या के कल्पना दिमाग में करथन त मुश्किल होथे। फिर भारतीय गणित में एखर प्रयोग हजारों बछर ले होवत आए हे। अभी कुछ दिन पाछू मोर ले इंटेल कंपनी के सीईओ मिले रहिन। वो मन मोला एक पेंटिंग दे रहिन। ओमे घलो वामन अवतार के जरिया गणना या माप के ऐसने एक भारतीय पद्धति के चित्रण करे गे रहिस। इंटेल के नाव आइस त कंप्यूटर आप मन के दिमाग में अपने आप आगे होही। कंप्यूटर के भाखा में आप मन बाइनरी सिस्टम के बारे में घलो सुने होहू। फिर का आप मन ला पता है कि हमार देश में आचार्य पिंगला जैसे ऋषि होए रहिन, जेन मन बाइनरी के कल्पना करे रहिन। यही रकम आर्यभट्ट ले रामानुजन जैसे गणितज्ञ मन तक गणित के कतको सिद्धांत में हमार यहाँ काम होए है। संगवारी हो, हम भारतीय मन खातिर गणित कभू मुश्किल विषय नहीं रहिस। एखर एक बड़का कारण हमर वैदिक गणित घलो है। आधुनिक काल में वैदिक गणित के श्रेय जाथे श्री भारती कृष्ण तीर्थ जी महाराज ल। वो मन गणना के प्राचीन तरीका ला पुनर्स्थापित करिन और वैदिक गणित नाव दिन। वैदिक गणित के सबले खास बात ये रहिस कि एखर जरिया आप मन कठिन ले कठिन गणना पलक झपकत मने मन कर सकत हव। आजकल त सोशल मीडिया में वैदिक गणित सीखे और सिखाए वाला ऐसने कईयों युवा मन के वीडियो घलो आप मन देखे होहू। संगवारी हो, आज मन की बात में वैदिक गणित सिखाए वाला एक ऐसने साथी हमर संग जुड़त हे। ये साथी हैं कोलकाता के गौरव टेकरीवाल जी। और वो पाछू दो ढाई दशक ले वैदिक गणित अभियान ला बड़ समर्पित भाव ले आगू बढ़ावत हैं। आवो उनखर ले कुछ गोठ करन।
गौरव जी जोहार।
जोहार सर।
मैं सुने हव कि आप मन वैदिक गणित खातिर बने रुचि रखथव, बहुत कुछ करथव। त पहली मैं आपके विषय म कुछ जानना चाहूं और बाद में ये विषय म आपके रुचि कैसे है तनिक मोला बतावव।
सर, 20 बछर पाछू जब मैं बिजनेस स्कूल बर आवेदन करे रहेंव त ओखर प्रतियोगी परीक्षा होवत रहिस, जेखर नाव हे कैट। एमे बहुत अकन गणित के सवाल आथे, जेला कम से कम बखत म करना पड़त रहिस। तब मोर दाई हा मोला एक ठन किताब देइस, जेखर नाव रहिस वैदिक गणित। स्वामी श्री भारती कृष्णा तीर्थ जी महाराज मन ओ किताब लिखे रहिन अउ ओमे ओ मन सोलह सूत्र दिए रहिन, जेखन ले गणित बहुते सरल अउ बहुते तेज हो जाथे। जब मैं ओला पढ़ेंव त मोला बहुते प्रेरणा मिलिस अउ फेर मोर रुचि गणित म जागृत होइस। मोला समझ में आइस कि ये विषय जेन भारत के देन हे, जेन हमर धरोहर हे, ओला दुनिया के कोना कोना में पहुंचाए जा सकत हे। तब ले मैं एला एक मिशन बनायो कि वैदिक गणित ला दुनिया के कोना कोना में पहुंचाए जाए। काहे कि गणित के डर हर मनखे ला सताथे अउ वैदिक गणित ले सरल अउ का हो सकत हे।
गौरव जी, कतका बच्छर ले एमे आप मन काम करत हव?
मोला आज करीबन 20 बछर हो गए हे सर, मैं इही म लगे हूं।
औ जागरूकता खातिर का करथव, का का प्रयोग करथव, कैसे जाथव लोगन मन करा?
हमन स्कूल म जाथन, हमन ऑनलाइन शिक्षा देथन। हमर संस्था के नाव है वैदिक मैथ्स फोरम इंडिया। ये संस्था के अंतर्गत हमन इंटरनेट के माध्यम ले 24 घंटा वैदिक गणित पढ़ात हन सर।
गौरव जी, आप मन त जानथव मैं सरलग लइका मन संग गोठ बात करना पसंद करथव औ मैं मौका खोजत रहिथव औ एग्जाम वॉरियर मन ले मैं बिल्कुल एक रकम ले मैं ओला संस्थागत कर दे हूं। औ मोर अनुभव घलो हे कि ज्यादातर जब लइका मन ले बात करथव त गणित के नाव सुनतेच वो मन भाग जाथे। औ मोर प्रयास यही है कि बिना कारण जौन एक हवा पैदा होए है ओला निकाले जाए, ये डर निकाले जाए। औ नान नान तकनीक जेन परंपरा ले हे, जेन भारत गणित के विषय में कोनो नवा नहीं है, शायद दुनिया में पुरातन परंपरा में भारत के पास गणित के परंपरा रहे है। त एग्जाम वॉरियर मन ला डर निकालना है त आप मन का बोलहु ओ मन ला?
सर, ये तो सबले ज्यादा उपयोगी हे लइका मन के खातिर। का हे कि परीक्षा के जेन डर होथे, जेन हौवा होगे हे, हर घर म परीक्षा खातिर लइका मन ट्यूशन लेथें, पालक मन परेशान रहिथे, शिक्षक घलो परेशान होथे, त वैदिक गणित ले ये सब छू मंतर हो जाथे। साधारण गणित के अपेक्षा वैदिक गणित 1500% तेज हे अउ एखर ले लइका मन बहुत आत्मविश्वास आथे, दिमाग घलो तेज चले लगथे। जइसे हमन वैदिक गणित के संग योग घलो शुरू करे हन, जेखर ले लइका अगर चाहे तो आँखी बंद करके घलो गणना कर सकत हे वैदिक गणित पद्धति ले।
वइसे ध्यान के जेन परंपरा हे, ओमे घलो ये रकम ले गणित करना, वो घलो ध्यान के एक प्राथमिक शिक्षा होथे।
सिरतोन हे सर।
चलो गौरव जी, बहुते अच्छा लगिस मोला, अउ आप मन अभियान रूप म ये काम करत हव, अउ विशेषकर आप मन के माता जी ह एक अच्छा गुरु के रूप म आप मन ला ये रद्दा ऊपर लाए हें, अउ आज आप मन लाखों लइका मन ला वो रद्दा ऊपर लेगत हव। मोर कोति ले आप मन ला गाड़ा गाड़ा शुभकामना।
धन्यवाद सर। मैं आपके आभार व्यक्त करत हंव सर कि वैदिक गणित ला आप मन महत्तम देव अउ मोला चुनेव सर, त बहुत बहुत धन्यवाद हे सर।
बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
नमस्ते सर।
संगवारी हो, गौरव जी ह बड़ नीक रकम ले बताइन कि वैदिक गणित कइसे गणित ल मुश्किल ले मजेदार बना सकत हे। इही नहीं, वैदिक गणित ले आप मन बड़का ले बड़का वैज्ञानिक समस्या घलो सुलझा सकत हव। मैं चाहूं जम्मो दाई ददा अपन लइका मन ल वैदिक गणित खचित सिखोवंय। एखर ले उनखर आत्मविश्वास बाढ़ही, उनखर दिमाग के वैश्लेषिक क्षमता घलो बाढ़ही। अउ हाँ, गणित ल लेके कुछ लइका मन म जेन थोर बहुत डर होथे, वो डर घलो जम्मो रकम सिरा जाही। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, मन की बात म आज म्यूजियम ले मैथ्स तक कइयों ज्ञानवर्धक विषय म चर्चा होइस। ये जम्मो विषय आप लोगन के सुझाव ले मन की बात के हिस्सा बन जाथे। मोला आप मन इही रकम आघू घलो अपन सुझाव नमो ऐप अउ माई जीओवी के माध्यम पठोवत रहो। अवइया दिन म देश म ईद के तिहार घलो अवइया हे। 3 मई के अक्षय तृतीया अउ भगवान परशुराम के जयंती घलो मनाए जाही। कुछे दिन बाद बैसाख बुद्ध पूर्णिमा के परब घलो आही। ये जम्मो तिहार मन संयम, पवित्रता, दान अउ सौहार्द के परब हें। आप जम्मो मन ला ये परब के अग्रिम शुभकामना।
ये परब मन ला खूबे उछाह अउ सौहार्द के संग मनावव। ये सब के बीच आप मन ला कोरोना ले घलो सतर्क रहना हे। मास्क लगाना, नियमित अंतराल म हाथ धोवत रहना, बचाव खातिर जेन भी जरूरी उपाय हे, आप मन ओखर पालन करत रहो। अवइया पारी मन की बात म हम फेर मिलबो अउ आप मन के भेजे कुछ अउ नवा विषय म चर्चा करबो। तब तक खातिर विदा लेवत हन। गाड़ा गाड़ा धन्यवाद।